बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट लेक्चर में हमने एमओटी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑक्सीजन का स्ट्रक्चर ड्रा किया मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम्स के मुताबिक, एंटी बॉन्डिंग और बॉन्डिंग मोलेकुलर ऑर्बिटल्स। इसी से रिलेटेड आसान से एग्जांपल्स हैं हीलियम मॉलिक्यूल, उनका देखते हैं। अगर हमारे पास सपोज करें एच ई टू हीलियम का मॉलिक्यूल, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं कि हीलियम कैसा है, बॉन्ड बनता है कि नहीं बनता, बॉन्ड ऑर्डर क्या है, हम देख लेते हैं। इसका मतलब कि हीलियम का एक एटम, हीलियम का दूसरा एटम, जब ये बॉन्ड बनाएंगे तो हीलियम का बनेगा मॉलिक्यूल। हाइड्रोजन के बाद दूसरा मेंबर हीलियम है, एटॉमिक नंबर है दो। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बहुत आसान, वन एस टू ही इसकी, वन एस टू ही इसकी, ये मैंने इसका एटॉमिक नंबर लिखा है, ठीक है, एच ई टू। ये हीलियम टू का मतलब हीलियम का मॉलिक्यूल, और ये हीलियम टू मैंने लिखे हैं हीलियम के atomic number, electronic configuration one s two and one s two. M O T बहुत आसान बनेगी। ये आपके पास वन एस टू पहले हीलियम एटम का, ये वन एस टू दूसरे हीलियम का। सर्कुलर बनाए या ना बनाए अब ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम ये डिटेल पढ़ चुके हैं। According to the M O T, the number of molecular orbitals that are formed is equal to the number of molecular orbitals that overlap. ये वन एस टू पहले हीलियम का, ये वन एस टू दूसरे हीलियम का, दो इलेक्ट्रॉन इधर, दो इलेक्ट्रॉन इधर, दो ही ऑर्बिटल बनते हैं, एक सिग्मा वन एस होगा बॉन्डिंग और एक सिग्मा स्टार वन एस। इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं, ये बॉन्डिंग है, ये एंटी बॉन्डिंग। ये मैक्सिमैलिटी को ज़ाहिर करता है बॉन्ड बनने की, ये मैक्सिमैलिटी को ज़ाहिर करता है बॉन्ड ना बनने की। इलेक्ट्रॉन है चार, दो तो आ जाएंगे सबसे पहले बॉन्डिंग में जिनकी एनर्जी कम होती है, ये एनर्जी का साइन है, एनर्जी हमेशा बढ़ती है, ठीक है, नीचे से ऊपर की तरफ। दो इलेक्ट्रॉन मज़ीद यहाँ आ जाएंगे। जितने बॉन्ड बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन कोशिश कर रहे हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन बॉन्ड तोड़वाने के लिए कोशिश कर रहे हैं, तो कोई बॉन्ड नहीं बनेगा। तो इसका मतलब हीलियम का कोई बॉन्ड बनने का चांसेस नहीं है। इधर वाले इधर वाले इलेक्ट्रॉन्स को कैंसिल कर देंगे, ठीक हो गया। बॉन्ड ऑर्डर भी बहुत आसान है निकालना, number of the electron in bonding molecular orbitals minus number of electron in anti bonding. दो में से दो निकालो, ज़ीरो आ गया, divided by two, still zero. तो हीलियम के मॉलिक्यूल में कोई बॉन्ड नहीं बनेगा। अगर यही आपसे क्वेश्चन पूछा जाए एच ई टू पॉजिटिव, बताएं जी ये कैसा है, एग्जिस्ट करता है कि नहीं। अब ये हमें यहाँ पे बयान कर पाना मुश्किल है कि इलेक्ट्रॉन किस एटम से निकला, आमतौर पे ऐसे क्वेश्चन आते नहीं हैं। ये हीलियम, ये हीलियम, बॉन्ड बन गया, बॉन्ड बन गया तो इसका भी वन एस टू है, इसका भी वन एस टू है। जब एक इलेक्ट्रॉन इसमें से निकलता है मॉलिक्यूल में से, तो ये समझ पाना मुश्किल है कि इलेक्ट्रॉन किस में से निकला। दोनों की कॉन्फ़िगरेशन एक है, दोनों का एनर्जी लेवल एक है, दोनों की शेप सेम है, न्यूक्लियस से दोनों का फासला सेम है, तो जिससे मर्जी इलेक्ट्रॉन को निकाला जा सकता है। तो इसका मतलब जब मैं एच ई टू हीलियम का मॉलिक्यूल और ऊपर पॉजिटिव साइन लिख दूँ तो उसका मतलब किसी एक हीलियम के एटम से इलेक्ट्रॉन निकला है। आप इसकी डायग्राम बना लें, बहुत ही आसान। ये एक हीलियम का एटम, ये दूसरा, ये इसका ऊपर हमेशा एंटी बॉन्डिंग बनाना है, नीचे बॉन्डिंग। क्यों? क्योंकि बॉन्डिंग की एनर्जी कम होती है, एंटी बॉन्डिंग की एनर्जी ज़्यादा है। तो किसी एक में एक इलेक्ट्रॉन होगा, किसी एक में दो इलेक्ट्रॉन होंगे। टोटल इलेक्ट्रॉन हो गए तीन, दो एक हीलियम एटम के, एक एक हीलियम एटम का। क्यों? क्योंकि जब मैंने एच ई टू पॉजिटिव लिखा, एच ई टू पॉजिटिव का मतलब हीलियम के मॉलिक्यूल में से एक इलेक्ट्रॉन निकला हुआ है। टोटल हो गए तीन। सबसे पहले नीचे वाला ये सिग्मा वन एस है, ये सिग्मा स्टार वन एस है। इलेक्ट्रॉन फिल करें, लोअर लेवल में दो इलेक्ट्रॉन इकट्ठे आते हैं। अगर दो एक जैसे हों तो वन वन, लेकिन अगर इसकी एनर्जी कम है, इसकी एनर्जी ज़्यादा है, तो ज़ाहिर सी बात है पहले दोनों इलेक्ट्रॉन एक में पुट होंगे, फिर एक इलेक्ट्रॉन एंटी बॉन्डिंग में चला जाएगा। अब बॉन्ड बनने के चांसेस हैं। बॉन्ड बनाने वाले इलेक्ट्रॉन दो हैं, बॉन्ड तुड़वाने वाले इलेक्ट्रॉन एक हैं। ये बॉन्ड बनाने वाले इलेक्ट्रॉन है, ये बॉन्ड तुड़वाने वाले। ये बॉन्ड बनाने वाले इलेक्ट्रॉन जो जिनकी मैक्सिमम कोशिश है इलेक्ट्रॉन बनवाएं और इनकी मैक्सिमम कोशिश है कि बॉन्ड ना बनने दें। बॉन्ड ऑर्डर निकालें, number of the electron in bonding molecular orbitals minus number of electron in anti bonding molecular orbital divided by two. तो दो में से एक निकाला, one by two, zero point five. कहते हैं आधा बॉन्ड बनता है, पूरा बॉन्ड नहीं बनता। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी ऐसी थ्योरी है जो आपको आधा बॉन्ड, पौना बॉन्ड, डेढ़ बॉन्ड, सवा बॉन्ड, ये आपको सारे बॉन्ड सिखा देती है। तो इसका मतलब ये है कि एसोसिएशन है, पूरा बॉन्ड नहीं बना, एसोसिएशन डेवलप होना शुरू होगी जब एक इलेक्ट्रॉन इसमें से निकल गया। और एक और बहुत अहम बात, मैं आपसे पूछूं कि बॉन्डिंग मोलेकुलर ऑर्बिटल और एंटी बॉन्डिंग में से इलेक्ट्रॉन निकालना किस में से आसान है, जिसकी एनर्जी ज़्यादा हो। एनर्जी ज़्यादा किसकी होती है? एंटी बॉन्डिंग की। तो एंटी बॉन्डिंग में से इलेक्ट्रॉन निकालना हमेशा आसान होता है, ठीक है। बॉन्डिंग में से इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है, कभी आपने पढ़ा था। अगर मैं वन एस या टू एस या थ्री एस की ओवरलैपिंग देखूँ तो ये पॉजिटिव चार्ज, न्यूक्लियस, ये इलेक्ट्रॉन के रिजाइड करने के चांसेस, ये बॉन्डिंग मोलेकुलर ऑर्बिटल है। एंटी बॉन्डिंग आपको बहुत बार बता चुका हूँ, ओवरलैपिंग के लिए कोशिश करेंगे लेकिन ओवरलैपिंग कर नहीं सकते, वहाँ से उतनी स्पेस उड़ा देनी है। तो यहाँ पे नोडल प्लेन बन जाएगा जहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिजाइड करने के चांसेस मिनिमम।
चलें स्टूडेंट्स आगे देखते हैं। आपकी बुक में ना बहुत ही बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ आपने याद रखना है। जब आप किसी पीरियड में मूव करते हैं, हाइड्रोजन हीलियम छोड़ के अब मैं लिथियम की तरफ आता हूँ। Lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon तक गौर से सुनिएगा। जब आप पीरियड में मूव करते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है और फ्लोरीन तक जाते जाते मैक्सिमम 4.0, यहाँ तक नाइट्रोजन तक एलिमेंट का बिहेवियर बहुत डिफरेंट है। मैं आपको सिखाता हूँ कैसे डिफरेंट है। इस ग्रुप में लिथियम से लेकर, सॉरी, इस पीरियड में लिथियम से लेकर नियॉन तक दूसरा शेल ही अवेलेबल है। लिथियम एटॉमिक नंबर तीन, बेरिलियम चार, बोरॉन पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ऑक्टेट पूरा हो गया। पीरियड में मूव करते करते आपको ऑक्टेट पूरा मिलेगा, ये बात पक्की है। लेकिन आपने ये समझना है कि न्यूक्लियर चार्ज सबसे एक्सीलेंट किसका है। सबसे एक्सीलेंट चार्ज अगर आप देखें तो फ्लोरीन का है। यहाँ तो बात ही ख़त्म होगी ना, इसका ऑक्टेट पूरा हो गया, अब इसकी जंग ख़त्म होगी, बॉन्ड बनाने का चक्कर ही ख़त्म। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कॉन्सेप्ट नील, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी छोड़ दें। ये सारी बातें तो तब हैं जब आप बॉन्ड की तरफ मूव करते हैं। तो neon, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, तो ये तो स्टेबल है, ये तो बॉन्ड बनाने के लिए जद्दोजहद करते ही नहीं है। हमारी सारी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की कोशिश, हमारी सारी इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी की कोशिश, हमारा सारा metallic character, non metallic character, S character, P character, hybridization, molecular orbital theory, VBT, VSEPR, ये सब क्या है? बॉन्ड बनाना, बॉन्ड बनाना, बॉन्ड बनाना। तो जब बॉन्ड नहीं, वहाँ पे कोई भी डिस्कशन ज़रूरी नहीं। तो आपने कहना है कि जो मैक्सिमम चार्ज डेंसिटी है वो किसके पास है? फ्लोरीन के पास। हाईएस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसके पास? फ्लोरीन के पास। जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसी एलिमेंट की कम हो तो नाइट्रोजन तक एमओटी आपको सिखा रहा हूँ, ये बताते हैं। फॉर एग्जांपल मैं लिथियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूँ तो ये one S two two S one, one S two two S two, one S two two S two two P one, one S two two S two two P two, one S two two S two two P three आपको पता है। नाइट्रोजन तक क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जैसे ही ऑक्सीजन और फ्लोरीन की तरफ आते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 4.0 तक मूव कर जाती है, 3.44 और 4.0, ये 3.04 है, नाइट्रोजन 3.04, ऑक्सीजन 3.44, फ्लोरीन 4.0। नाइट्रोजन तक ये होता है, आ, मैं आपको शेल भी ड्रॉ करके दिखाता हूँ। ये पहला शेल है, ये दूसरा शेल है, तीसरा शेल तो होता ही नहीं। अब यहाँ पे क्या है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब न्यूक्लियस की आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन से कशिश, अपने इलेक्ट्रॉन से भी और बाहर वालों से भी।
अब ये इलेक्ट्रॉन जो हैं, सपोज करें कि अगर आप नाइट्रोजन लें तो electronic configuration one S two, two S two, two P three बनती है। अब ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, इसको छोड़ दें, इसका बॉन्डिंग में वन एस टू का बॉन्डिंग में कोई हाथ नहीं है। ये जो जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो तो टू एस टू और टू पी थ्री इनकी अट्रैक्शन कम है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब ही यह है कि जब एटम का न्यूक्लियस का साइज़ बड़ा हो, न्यूक्लियर का चार्ज बड़ा हो, न्यूक्लियस अच्छा हो तो इलेक्ट्रॉन खींचे जाते हैं। जब इलेक्ट्रॉन खींचे जाते हैं तो जो इलेक्ट्रॉन टू एस टू वाले हैं वो अलग खींचे जाएंगे, जो इलेक्ट्रॉन टू पी थ्री वाले हैं वो अपनी कांस्टेंट फोर्स से किसकी तरफ खींचे जाएंगे, न्यूक्लियस की तरफ। तो न्यूक्लियस इनको इजाज़त नहीं देता कि आपस में ये छेड़खानी कर सकें। न्यूक्लियस इनको टाइटली बाउंड करके रखता है। कब? जब उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एलिमेंट की अच्छी है। लेकिन अगर किसी एलिमेंट की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होने की वजह से क्या है, इनकी अट्रैक्शन थोड़ी है। आपने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का सारा टॉपिक पढ़ा है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है तो ये इससे कम कशिश होते हैं। जब ये कम कशिश होते हैं तो ये एक ही ऑर्बिट के अंदर या एक ही शेल के अंदर रहते हुए ये आपस में फ्यूज़ होने की कोशिश करते हैं और ये कोशिश करते हैं कि आपस में ये ओवरलैप हो जाएं। और जब ओवरलैप हो जाते हैं तो एस प्योर नहीं रहता, पी प्योर नहीं रहता, पी के अंदर एस का करेक्टर थोड़ा थोड़ा इंड्यूस होने लग जाता है। ये कब होता है? जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस थोड़ा हो पीरियड के अंदर। तो क्या होता है, टू एस टू और टू पी थ्री के इलेक्ट्रॉन्स आपस में क्या करते हैं, दोनों ऑर्बिटल्स आपस में क्या करते हैं, फ्यूज़ होने की कोशिश करते हैं। ना एस प्योर रहता है ना पी प्योर रहता है। एस का करेक्टर पी के अंदर क्या होना शुरू हो जाता है, इंड्यूस होना शुरू हो जाता है। और ये कोशिश करता है कि अपने आप को इंड्यूस करवा के ये एस पी की तरफ मूव कर जाएं। लेकिन ये ऐसा एस पी हाइब्रिडाइजेशन होती नहीं है, लेकिन इनकी कोशिश ये है कि आपस में क्या करें, अपने ऑर्बिटल्स को मिक्स करें। ये कब होना है, ये कब होना है, जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो। और जब आपने एम ओ टी पढ़ना है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen तक इनके मॉलिक्यूल्स के लिए डायग्राम और है, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, नियॉन के लिए और है। ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नियॉन के लिए मैंने आपको पढ़ा दी। अब मैं आपको इन तमाम की, अगर इसका डायटोमिक मॉलिक्यूल इसका, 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 इसका हो तो क्या होगा, देखते हैं। सपोज करें जी हमारे पास नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल है एन टू। मैं कहता हूँ कि जी उसकी डायग्राम बनाओ। अब यहाँ सारी बातें तो मैं नहीं सिखा सकता टाइम के शॉर्टेज की वजह से, क्लास में कोशिश करेंगे कि अगर हमारे पास सफिशेंट टाइम हुआ तो हम इन बातों को दोबारा सीख सकें, लेकिन थोड़ा सा हिंट, पूरी बातें तो फिर भी नहीं बता पाएंगे। एन टू का बनना, अगर पुरानी बातें याद रखें तो कहते हैं कि nitrogen to nitrogen triple bond बनता है। अब देखते हैं कि जी एम ओ टी इसको बयान भी कर पाती है कि नहीं। ये नाइट्रोजन का एटम, ये नाइट्रोजन का एटम, दरमियान में ट्रिपल बॉन्ड, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी पड़ेगी one S two, two S two, two P three.
One s two, two s two, two p three, ये इलेक्ट्रॉन दो, इलेक्ट्रॉन दो, पी के इलेक्ट्रॉन एक एक एक। जब एक जैसे एनर्जी वाले ऑर्बिट्स ऑर्बिटल्स मिल जाएं तो आपने डीजनरेट ऑर्बिटल्स में एक एक इलेक्ट्रॉन फिल करना होता है। ठीक हो गया। अब एम ओ टी के मुताबिक वन एस से वन एस, टू एस से two s, two p x से two p x, two p y से two p y, two p z से टू पी जी। मैंने बताया कि नाइट्रोजन तक, नाइट्रोजन तक ट्रेंड डिफरेंट है। एस और पी आपस में ओवरलैप करते हैं, जिसकी वजह से मैं डायग्राम थोड़ी सी आपको डिफ्रेंशिएटेड करने लगा हूँ, गौर से देखिएगा इसे। सबसे जो नीचे लिखना है आपने लिखना है वन एस, सबसे नीचे one s of first nitrogen atom, one s of other nitrogen atom, ये दोनों आपस में हो गए फ्यूज। एटॉमिक ऑर्बिटल्स के मिलने से क्या बनते हैं? मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। जिस तरह एटम्स के मिलने से मॉलिक्यूल्स, उसी तरह एटॉमिक ऑर्बिटल्स के मिलने से मोलेकुलर ऑर्बिटल्स। चलिए रफ सी डायग्राम मैंने बना दी है, पहले भी बनाई हुई है, आपने याद रखना है। One s of first nitrogen, one s of other nitrogen, two s of one nitrogen, two s. ये ना भी लिखें काम चल जाता है क्योंकि ये फील्ड है, ज़्यादा फोकस इसके ऊपर होता है। लेकिन मैं वन एस भी आपको ड्रॉ कर, करवा के दिखा देता हूँ कि इसमें बॉन्ड नहीं बनता। जहाँ वन एस में नहीं बनता वहाँ टू एस में भी नहीं बनता। Two p x, two p y, two p z पहले नाइट्रोजन एटम के, two p x, two p y, two p z दूसरे नाइट्रोजन एटम के। वन एस और वन एस फ्यूज़ करेंगे, दो ऑर्बिटल्स बनेंगे, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स। एक होगा सिग्मा वन एस, पहले भी बातें पढ़ी हैं, और ये क्या होगा सिग्मा स्टार वन एस। ये क्या होगा सिग्मा टू एस, और ये क्या होगा sigma star two s. Star वाले सारे एंटी बॉन्डिंग है, जहाँ पे वेव मैच नहीं करती। अब ये देखें, यहाँ पे आपने ना जब ऑक्सीजन की कभी डायग्राम बनाई थी, यहाँ पे पहले देखें, चलें आप डायरेक्ट याद कर लें। नाइट्रोजन के लिए टू पी वाई और टू पी जी नीचे आता है। मैंने बताया कि जब आपके पास ऑक्सीजन से पीछे पीछे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जब कम हो, 3.04, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, ऑक्सीजन और ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नियॉन तक ये कभी आपस में क्या होते हैं, आपस में मैच नहीं कर पाते। ये जब हम ऑक्सीजन की एग्जांपल देखें तो लास्ट टाइम ऑक्सीजन में पढ़ाया था, ये देखें ये सिग्मा स्टार टू एस था और ये सिग्मा टू पी एक्स था, ये अलग अलग रहते हैं। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत अच्छी है, ये इनको आपस में ओवरलैप होने नहीं देती। लेकिन जब नाइट्रोजन की बारी आती है, ये टू एस और टू पी एक्स, ये जो पास पास वाले हैं, anti bonding, bonding, anti bonding, bonding, anti bonding, ये आपस में फ्यूज़ होने की कोशिश करते हैं। टू एस और टू पी एक्स आपस में क्या होने की कोशिश करते हैं, फ्यूज़ होने की कोशिश करते हैं। जब ये फ्यूज़ होने की कोशिश करते हैं तो एस का करेक्टर कम हो जाता है, एस की नेचर में एस, एक्स, एस की एनर्जी कम हो जाती है और पी की एनर्जी थोड़ी सी बढ़ जाती है, क्योंकि एस का करेक्टर जब इसके अंदर जाएगा तो एस का करेक्टर कम हो जाएगा, पी का करेक्टर थोड़ा सा बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पे जो सिग्मा टू पी एक्स है नाइट्रोजन के केस में ये थोड़ा सा ऊपर चला जाएगा और कुछ नहीं करना। नाइट्रोजन के केस में ये जो सिग्मा टू पी एक्स है ये ऊपर चला जाएगा और पाई टू पी वाई और पाई टू पी जी नीचे आ जाएंगे। बस आपने डायग्राम में इतना करना है। वजह सिर्फ इतनी है कि ऑक्सीजन के केस में ये आपस में फ्यूज़ नहीं हो सकते, एनर्जी गैप बहुत बड़ा है क्योंकि न्यूक्लियस ने स्ट्रांगली खींचा हुआ है इसको, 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 तमाम को लगाम डालिए। लेकिन नाइट्रोजन के केस में ये थोड़े से आज़ाद हैं। ये जो सिग्मा स्टार टू एस है ये बेसिकली सिग्मा टू एस का ही हिस्सा है, ये बॉन्डिंग है तो ये एंटी बॉन्डिंग है। तो नाइट्रोजन के केस में ये दोनों फ्यूज़ होने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से जब फ्यूज़ होते हैं तो ये जो सिग्मा स्टार टू एस है इसका character sigma two P X के अंदर जाना शुरू हो जाता है, यानी एस का करेक्टर कम हुआ, इसका करेक्टर बढ़ गया, इसकी एनर्जी कम हुई, इसकी एनर्जी ज़्यादा होगी क्योंकि एस अपनी एनर्जी इसको डोनेट करने लग जाता है, जिसकी वजह से नाइट्रोजन के केस में ये यहाँ आ जाएगा, थोड़ा सा एनर्जी लेवल अप हो जाएगा और ये दो थोड़े से एनर्जी से नीचे आ जाएंगे। इतनी बातें ना भी याद रहें तो आपने जहन में रखना है कि नाइट्रोजन के केस में ये दोनों नीचे आएंगे और सिग्मा टू पी एक्स जो है वो थोड़ा सा ऊपर चला जाएगा। ऑक्सीजन में सेम है, कोई फ़र्क नहीं करना, लेकिन नाइट्रोजन में टू पी एक्स और टू पी वाई ये दोनों आपस में बराबर हैं, ये नीचे आ जाएंगे और सिग्मा जो टू पी एक्स है ये ऊपर चला जाएगा। टू पी एक्स और टू पी एक्स के दरमियान जो ओवरलैपिंग थी ये थी सिग्मा टू पी एक्स, मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आपके पास टू पी एक्स है, ये देखें, ये दूसरा टू पी एक्स है, तो जो बॉन्डिंग है वो कैसी है, सिग्मा टू पी एक्स। तो किसी एक ऑर्बिटल की ओवरलैपिंग कैसी होती है, सिग्मा। तो टू पी एक्स और टू पी एक्स की ओवरलैपिंग लीनियर थी, हेड ऑन थी, ये बन गया सिग्मा टू पी एक्स। अच्छे से ओवरलैप किया, एनर्जी अच्छे से कम हुई। इससे रिलेटेड जो sigma star two P S है ये बहुत बुरे से ओवरलैप हुआ, इसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा रही, तो ये सबसे ऊपर चला जाएगा। ये ऑक्सीजन के केस में आपको पढ़ा चुका हूँ। ये देखें, sigma two P X, sigma two P X head on overlapping करते हैं। जब हेड ऑन ओवरलैपिंग होती है, ओवरलैपिंग बहुत अच्छी होती है, जब ओवरलैपिंग बहुत अच्छी होती है एनर्जी बहुत कम होती है, तो एनर्जी नीचे आ जाएगी। और अगर ओवरलैपिंग अच्छी नहीं है तो रिपल्शन उतनी मैक्सिमम है, और जब रिपल्शन मैक्सिमम है तो सिग्मा टू पी एक्स का जो एंटी बॉन्डिंग है sigma star two P X वो ऊपर जाएगा, ऑटोमेटिकली ऊपर जाएगा, सबसे ऊपर। इसकी एनर्जी अगर लोएस्ट है पी के हिसाब से तो sigma two P, sigma star two P X की एनर्जी सबसे हाईएस्ट होगी, ठीक है। बाकी ये जो two P Y two P Z जो पाई वाले हैं ये ना बहुत अच्छे से ओवरलैपिंग करते हैं, ना इनकी एनर्जी बहुत अच्छे से कम होती है, ना बहुत अच्छे से बढ़ती है, दरमियाने रहते हैं। एनर्जी का बहुत कम होना या बहुत बढ़ जाना ये सिग्मा और सिग्मा स्टार की अलामत है। जो सिग्मा होते हैं उनकी एनर्जी बहुत कम हो जाती है, एनर्जी बहुत कम हुई तो स्टेबिलिटी बहुत अच्छी। ये मैं आपको डायग्राम से समझा चुका हूँ। अच्छा चलें, सिर्फ आपने क्या किया, ये सिग्मा टू पी एक्स था तो ये sigma star two P X, ये टू पी वाई ये बराबर होता है टू पी जी के, क्योंकि दोनों की साइडवेज ओवरलैपिंग है। अगर ये टू पी वाई है तो ये क्या होगा, ये अगर पाई टू पी वाई है, क्योंकि इनके दरमियान जो बॉन्ड है वो कौन सा है, पाई, ये पाई टू पी वाई है तो ये कौन सा होगा, मैं इसका नाम इधर लिखता हूँ pi star two P Y. अगर ये पाई टू पी जी है तो ये इसका नाम क्या होगा, pi star two P Z. दोनों की एनर्जी एक जैसी है, क्योंकि दोनों की ओवरलैपिंग कैसी होती है, लास्ट टाइम हम डिस्कस कर चुके हैं कि इनकी जो एनर्जी होती है वो, सॉरी, इनकी जो ओवरलैपिंग होती है वो कैसी होती है, साइडवेज। मैं आपको सिखा चुका हूँ, ये देखें दोबारा एक बार बताने लगा हूँ। P X P S P X linear, P Y P Y side wise, P Z P Z side wise. ठीक हो गया। तो इन पी एक्स डिफरेंट है इसकी ओवरलैपिंग, पी वाई और पी जी दोनों की ओवरलैपिंग एक जैसी है। चलें जी, अब आई बारी इलेक्ट्रॉन फिल करने की। नाइट्रोजन के केस में आपको वजाहत कर दी कि ये नीचे आएगा और सिग्मा टू पी एक्स ऊपर जाएगा, ऑक्सीजन के केस में ये नीचे आएगा। अब इलेक्ट्रॉन फिल करने हैं, सबसे लोअर एनर्जी इसकी, फिर उससे ज़्यादा, फिर उससे ज़्यादा, फिर उससे ज़्यादा। आप इसका लीनियर ऑर्डर भी लिख सकते हैं। सिग्मा वन एस सबसे कम एनर्जी, फिर उससे ज़्यादा इसकी, फिर उससे ज़्यादा इसकी। ये देखें सिग्मा वन एस सबसे कम, फिर उससे ज़्यादा इसकी, फिर उससे ज़्यादा इसकी, फिर उससे ज़्यादा इसकी, फिर ये दोनों आपस में बराबर हैं लेकिन इसकी इससे एनर्जी ज़्यादा है, फिर इससे, फिर ये साइन आपने ऐसे यूज़ करना है। ये कम का साइन है कि ये कम है, ये उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा, इससे वी नहीं है, ये कम की अलामत है। इलेक्ट्रॉन फिल करते हैं जी, ये देखें वन एस टू था पहले एटम के लिए, वन एस टू दूसरे के लिए, टू एस टू पहले के लिए, टू एस टू दूसरे के लिए, टू पी थ्री था, वन टू थ्री पहले एटम के लिए, two P three one two three दूसरे एटम के लिए। अब इलेक्ट्रॉन गिने, इसको पहले फिल कर लें, ये देखिए कहानी ख़त्म, जितने बॉन्ड बनाने वाले उतने बॉन्ड तोड़वाने वाले, बॉन्ड बनाने वाले बॉन्ड तोड़वाने वाले, ये तो कहानी ख़त्म कर देना, इधर से छोड़ दें। यहाँ पे तो बॉन्ड ऑर्डर इसका भी ज़ीरो, इसका भी ज़ीरो, बहस इस पे होगी। एक दो तीन चार पाँच छः, इलेक्ट्रॉन हमेशा कम एनर्जी में पहले पुट होते हैं, लेकिन ये भी बात याद रखनी है अगर दो ऑर्बिटल एक जैसे हों तो वन वन पुट करना है। टोटल है छः, तीन इसके तीन इसके, तो पहले इधर एक पुट करो फिर दूसरा, अब पेयर कर दो इसको, ये तीसरा ये चौथा, चार इधर आ गए। सिग्मा टू पी एक्स में दो इलेक्ट्रॉन, एंटी बॉन्डिंग पी का देख लें सारे खाली है। बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए number of electron in bonding molecular orbital, ये सारे बॉन्डिंग में है, दो चार छः, और एंटी बॉन्डिंग में zero, six minus zero divided by two, answer कितना आया थ्री। इसका मतलब नाइट्रोजन टू नाइट्रोजन कौन सा बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड।
जितना बॉन्ड ऑर्डर आ जाए उतने ही उसके पास बॉन्ड हुआ करते हैं। चलिए आपको नाइट्रोजन की एग्जांपल सिखा दी, ऑक्सीजन की एग्जांपल सिखा दी, इनका दोनों का डिफ्रेंसिएशन बता दिया, हीलियम की एग्जांपल, और भी जितनी एग्जांपल्स आप चाहें आपको मिल जाएंगी, लेकिन क्लास तक इंशाल्लाह हमें वेट करना पड़ेगा। वहाँ पे अगर हमारे पास अप्रोप्रिएट वक्त हुआ तो हम इंशाल्लाह इन चीज़ों को मज़ीद डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड अगर कोई और क्वेश्चन एक्सरसाइज में आता है तो हम उन्हें डिटेल में डिस्कस करते हैं। अल्लाह हाफिज़।